मन अति सुंदर देखना अब काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो गया है, क्योंकि राधिका और दिव्यम के बीच जो भी गलतफहमी था वो एक एक करके सबूत के साथ बाहर आ रहा है। जब राधिका को पता चलता है दिव्यम के द्वारा कि मैंने साइन नहीं किया था तो फिर राधिका समझ जाती है कि यह माँ जी ने ही धोखे से साइन करवाई है। माँ जी चाहती हैं कि हम दिव्यम जी को तलाक दे दें। दिव्यम राधिका गुस्सा में ही है सही, लेकिन दोनों के बीच जो भी गलतफहमी था, असलियत था, सब कुछ सच आ जाता है। राधिका को जैसे ही देख पाता, पता चलता है, देखती है तो राधिका की फ़ाइल में, तलाक पेपर के फ़ाइल में कार्बन कॉपी रखा हुआ है। तो राधिका समझ जाती है कि दिव्यम जी के साथ धोखे से साइन किया गया है, जिसके वजह से दिव्यम जी का साइन भी मिट चुका है। राधिका दिव्यम को बुलाती हैं और दादी जी को बुलाती हैं। राधिका दादी जी को सब कुछ सच बता देती हैं और दिव्यम जी को भी बुला करके कहती हैं कि दिव्यम जी, आप मेरे से नाराज़ हैं, मेरे ऊपर गुस्सा कर रहे थे कि मैंने तलाक पेपर पर साइन किया है। देख लीजिए दिव्यम जी, आपसे धोखे से साइन करवाया गया है और मुझसे यह बोल करके साइन करवाया गया था कि दिव्यम साइन कर चुका है, दिव्यम तुमको तलाक देना चाहता है और तुम भी अब तलाक दे दो। और वही नहीं दिव्यम जी, आपका रिकॉर्डिंग भी मुझे सुनाया गया था, आपको पुतला रख करके दिव्यम जी को यह सब बात जैसे ही पता चलता है, दिव्यम काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और सुजाता से सवाल करता है कि माँ, आप क्यों मेरा और राधिका का तलाक कराना चाहते हैं? आपको हम दोनों से क्या दिक्कत है? आपको पता था कि ना राधिका मेरी पत्नी है, फिर भी आपने रानी से मेरी नकली शादी करा दिया। रानी का ऐसा भी तो मदद कर सकते थे ना। अब मुझे पता चल गया है कि आप ही चाहते हैं कि राधिका और मैं अलग हो जाऊं और आप मेरा रानी से फिर शादी करा सकें। मुझे पता है कि आप राधिका को कभी भी देखना नहीं चाहते हैं, राधिका को पसंद नहीं करना चाहते हैं, आपको रानी पसंद है और यह सब साजिश आपका रचा हुआ है। आपकी असलियत आ चुका है सुजाता। यह सब जैसे ही सुनती है तो सुजाता हैरान हो जाती है कि दिव्यम को यह सब कैसे पता चल गया और दादी सुजाता से काफ़ी ज़्यादा गुस्सा करती हैं, कहती है कि तुम अपने बहू और तुम खुद इस घर से निकल जाओ। और जग्गू भी इशारा करते हुए कहता है कि राधिका ने मेरे साथ ऐसा नहीं है, सुजाता दिव्यम और राधिका को अलग करना चाहती है और दिव्यम रानी से शादी करना चाहती है, इसलिए सुजाता और रानी मिलकर के ऐसा खेल खेल रही हैं। दादी सुजाता के ऊपर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा करती है, कहती है कि सुजाता तुम्हारा हिम्मत कैसे हुआ है, मेरे पीठ पीछे यही तुम कर रही थी, भाभी आ जाती हैं और कहती हैं कि दादी मेरे साथ भी मेरी सास यही करना चाहती हैं। उस दिन हमने देखा था मेरी सौतन का फ़ोटो था, मेरी सास भी यही चाहती है कि गोलू जी का कहीं दूसरे जगह शादी कर दे और मुझे घर से निकाल दे। मैं सच बोल रही हूँ दादी। दादी कहती है कि हाँ काली, उस दिन सच ही बोल रही थी, तुम दोनों मिल कर के यही प्लानिंग कर रही थी, अब तुम दोनों को सज़ा मिलेगी। तो मेरा ये वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं और जो मेरे नए चैनल पे नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।